हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं Swadesh Kumar Agarwal, team science CLC Sikar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस HARYANA DTSE के साइंस के सॉल्यूशंस में। डियर स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं कि आप सभी का एग्जाम बहुत ही अच्छे से गया होगा। तो बच्चों, बिना किसी डिले के आइए अब हम देखते हैं हमारे इस साइंस पार्ट के सॉल्यूशन। तो बच्चों, आपका जो पहला सवाल था वो था human ear can hear audible sound, infrasound, ultrasound या रेडियो वेव। तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे जो ह्यूमन ईयर्स होते हैं वो केवल ऑडिबल साउंड्स को ही सुन सकते हैं। हम अगर और प्रिसाइजली बात करें तो हमारा जो ऑडिबल साउंड का फ्रीक्वेंसी का जो रेंज होता है, ऑडिबल साउंड की जो फ्रीक्वेंसी का रेंज होता है बच्चों, वो फ्रीक्वेंसी की रेंज होती है बच्चों 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक। और इतनी फ्रीक्वेंसी का साउंड हमारे ह्यूमन ईयर बहुत आसानी से सुन सकते हैं। 20 हर्ट्ज से कम फ्रीक्वेंसी की जो साउंड होती है उसको हम बोलते हैं इंफ्रासाउंड, और 20,000 हर्ट्ज से ऊपर की जो साउंड होती है उसको हम बोलते हैं अल्ट्रासाउंड। ठीक है, तो इसका जो हमारा ऑप्शन होगा बच्चों वो कौन सा होगा? ऑडिबल साउंड, यानी ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, चले आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, a virtual image 3 times the size of object is obtained with a concave mirror of radius of curvature 36 centimeter. The distance of the object from the mirror is. तो ये भी एक आसान क्वेश्चन है बच्चों, है ना? आप सभी ने ये अच्छे तरीके से कर लिया होगा। जैसे कि हमें दिया हुआ है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है, रेडियस ऑफ कर्वेचर वो कितना दिया हुआ हमें 36 सेंटीमीटर, यानी वक्रता त्रिज्या कितनी दी हुई है 36 सेंटीमीटर। हम जानते हैं कि जो हमारा रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो किसके बराबर होता है, 2 टाइम्स ऑफ फोकल लेंथ। तो अगर मैं यहां से फोकल लेंथ निकालूंगा तो फोकल लेंथ हमारे पास क्या बनेगी, आर बाई टू, यानी 36 बाई टू, यानी कितनी बनेगी बच्चों ये 18 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमको इसमें बताना है distance of the object from the mirror. तो हम इसके लिए सूत्र का प्रयोग करते हैं, फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं, जो कि हम एक मिरर फॉर्मूला जिसको हम कहते हैं, तो वो होता है हमारे पास में one by F is equal to one by V plus one by U.
ठीक है, अब क्योंकि ये हमारे पास में कॉन्केव मिरर दे रखा है इसलिए इसकी फोकल लेंथ क्या होती है, नेगेटिव, है ना। कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ हम क्या लेते हैं, नेगेटिव। साथ में बच्चों हमें ये भी दे रखा है कि वर्चुअल इमेज बन रही है और ये 3 times the size of object है। इसका मतलब ये है कि हमें मैग्निफिकेशन यानी H I by H naught ये दे रखा है कितना, 3 टाइम्स, इमेज जो है वो 3 टाइम्स ऑफ द ऑब्जेक्ट है, यानी H I by H naught कितना है, 3। तो ये किसके बराबर होगा बच्चों, minus V by U, correct. तो यहां से वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस थ्री you. तो आइए ये वैल्यू यहां रख देते हैं। तो हमारे पास में f की जो वैल्यू है बच्चों वो कितनी आ जाएगी, माइनस वन बाय एटीन, क्योंकि f को जैसे मैंने आपको बताया कॉन्केव मिरर है तो नेगेटिव रखना है हमें, बराबर v की जगह बच्चों हमने रख दिया वन बाय थ्री यू यानी minus three u plus one by u. यहां से हमने एलसीएम ले लिया थ्री you, तो इसका हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा माइनस वन प्लस थ्री, यानी कितना आ जाएगा बच्चों ये, ये हमारे पास में आ जाएगा two by three u, correct. अब इसको इससे कैंसिल कर देंगे तो ये बचेगा सिक्स, तो u बच्चों हमारे पास यहां से कितना आ जाएगा, u की वैल्यू हमारे पास यहां से आ जाएगी माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर, यानी हमारे पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आसान था बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए देखते हैं third question, lightning occurs due to, बिजली के चमकने का कारण क्या है। बच्चों बिजली जब चमकती है तो वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होता है। वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। बिजली जब चमकती है तो क्या होता है, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज, है ना। तो इसका जो आंसर है वो कितना आ जाएगा हमारे पास में, फोर्थ, यानी इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज के कारण हम जो हमारे पास में बिजली जो है वो हमें चमकती हुई प्रतीत होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। The focal length of a convex mirror is 20 centimetre, radius curvature will be. तो बच्चों जैसे अभी अभी मैंने बत-, आपको बताया कि जो हमारे पास में रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो किसके बराबर होता है, टू एफ के, है ना। रेडियस ऑफ कर्वेचर किसके बराबर होता है, टू एफ के। हमें कहा हुआ है focal length of the convex mirror is 20 centimetre, यानी 2 टाइम्स ऑफ 20, ये हमारे पास में बच्चों क्या आ जाएगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर, यानी कितनी आ जाएगी, 40 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 40 सेंटीमीटर हमारा क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, चलिए आगे चलते हैं।
फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, in which medium sound travels fastest. तो देखिए बच्चों, जो साउंड होता है वो डेंसिटी पर डिपेंड करता है, ठीक है ना। साउंड जो होता है वो डेंसिटी पर भी डिपेंड करता है, और जो साउंड होता है वो सॉलिड में सबसे ज्यादा स्पीड से ट्रेवल करता है। इसको भी याद रखिएगा, साउंड की जो स्पीड होती है वो सॉलिड में सबसे ज्यादा होती है, फिर लिक्विड में सबसे ज्यादा होती है और फिर गैसेस में सबसे ज्यादा होती है। मतलब अगर मैं सॉलिड, लिक्विड और गैसेस ले रहा हूं तो सबसे ज्यादा स्पीड मुझे किसमें मिलेगी, सॉलिड में। और वैक्यूम में तो साउंड ट्रेवल ही नहीं कर सकता, क्योंकि साउंड एक मैकेनिकल वेव है और मैकेनिकल वेव को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की जरूरत पड़ती है, यानी साउंड वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकता है। तो सबसे ज्यादा जो स्पीड आती है बच्चों वो किसमें आती है, सॉलिड में, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन जो है सॉलिड, वो एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है एसआई यूनिट यानी इंटरनेशनल सिस्टम यूनिट जो है वो फोर्स की क्या होगी। तो हम जानते हैं फोर्स को हम किसमें मेजर करते हैं, न्यूटन में। आशा है कि आपने सभी ने सही कर लिया होगा। अगर हम इसको सीजीएस यूनिट के अंदर बात करें तो सीजीएस यूनिट अगर हमसे पूछा जाता तो आंसर क्या होता, डाइन, और एसआई यूनिट के अंदर आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन। तो हमारा सेकंड ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Loudness of the sound depends on. बच्चों इसको याद रखिएगा कि जो लाउडनेस होती है हमारे पास में साउंड की, लाउडनेस का मतलब होता है आवाज का कम या ज्यादा होना, ठीक है। दो तरह की बातें होती हैं, एक होती है लाउडनेस और एक हमारे पास में होता है कि किसी भी साउंड की आ, हम कह सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी कम या ज्यादा है कि नहीं, यानी आवाज का पतलापन या मोटापन होना। एक होता है साउंड की लाउडनेस होना। लाउडनेस का मतलब होता है आवाज का ऊंचा या नीचा होना। कोई आवाज आपने तेज करी, कोई आवाज आपने धीरे करी, तो वो किसका, किसके फर्क के कारण आवाज जो है वो तेज या धीरे होती है। तो लाउडनेस डिपेंड करती है बच्चों इंटेंसिटी पर, और इंटेंसिटी डिपेंड करती है एम्पलीट्यूड पर। तो अल्टीमेटली लाउडनेस किस पर डिपेंड करेगी, एम्पलीट्यूड पर, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चों, एम्पलीट्यूड, ठीक है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी अगर चेंज होती है ना बच्चों, तो फ्रीक्वेंसी जब चेंज होती है तो साउंड क्या हो जाता है, मोटा या पतला, ठीक है ना। जैसे मान लो कोई मेल वॉइस जो होती है वो थोड़ी कंपैरिजन टू फीमेल वॉइस क्या होती है, थोड़ी मोटी होती है, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है। और जो फीमेल वॉइस होती है वो थोड़ी सी पतली होती है, श्रिल होती है, तो यानी कि उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। लेकिन हमसे ये बात नहीं पूछी है, हमसे पूछी है साउंड की लाउडनेस, यानी आवाज का ऊंचा या नीचा होना, वो किस कारण से होता है। तो आवाज का ऊंचा या नीचा होना होता है एम्पलीट्यूड के कारण, वो प्रभाव डालता है उसके ऊपर, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं बच्चों।
Next is eighth question, reflection by a plane mirror is called. समतल दर्पण से होने वाला परावर्तन कैसा होता है? तो हमेशा याद रखिएगा बच्चों, समतल दर्पण से हमेशा एक रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है, सतत परावर्तन होता है, असतत परावर्तन नहीं होता। सतत परावर्तन से मतलब है कि किसी भी प्रकार के कोई भी सतह असतत नहीं होती है, जैसे रेज आती है वैसे के वैसे ही वो रिफ्लेक्शन लॉ को फॉलो करते हुए बाहर निकल जाती है। तो एक सतत, सतत परावर्तन होता है, रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है, इसको आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़े। Which of the following metal is used in electroplating to make object appear shining? तो शाइनिंग के लिए बच्चों हम यूज करते हैं क्रोमियम का। क्रोमियम जो होता है वो मटेरियल के अंदर शाइनिंग लेकर के आता है और उसको कोरोजन रेजिस्टेंट भी बता, बनाता है, यानी उसको, अ, जो जंग लगती है उसके, अ, रजिस्ट करने के योग्य भी बनाता है। ठीक है, तो इसका जो हमारा सही आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा क्रोमियम। ठीक है, आगे बढ़े बच्चों, इसका सेकंड ऑप्शन आ गया क्रोमियम। आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ के बाद में बच्चों हमारे पास में आता है tenth. Which of the following force is a contact force? Contact का मतलब होता है जिसमें दो पार्टिकल या दो बॉडीज क्या हो, फिजिकल कॉन्टैक्ट में हो। तो क्या ऐसा फोर्स ऑफ ग्रेविटी होता है? नहीं। फोर्स ऑफ ग्रेविटी तो हम अगर मान लीजिए इस पेन को हवा में छोड़ दें और ग्रेविटेशनल फोर्स कौन लगा रही है? अर्थ, तो ये नीचे जाएगा। कॉन्टैक्ट होने का कोई ऐसी बात नहीं कि कॉन्टैक्ट होना जरूरी है। ऐसे ही मैग्नेटिक फोर्स में भी कॉन्टैक्ट होने की जरूरत नहीं है। दो चुंबक ऑपोजिट, अ, अगर आप उसमें ले लें पोलैरिटी में एन और एन, तो उनके बीच में कॉन्टैक्ट नहीं है लेकिन रिपेल कर रही है। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, हाँ फ्रिक्शन के लिए जरूरी है कॉन्टैक्ट होना। दो बॉडी जब कॉन्टैक्ट में होती हैं तो फ्रिक्शन फोर्स, अ, के लिए जरूरी है कि दो बॉडी आपस में क्या हो, कॉन्टैक्ट में हो। ठीक है ना, तो फ्रिक्शन फोर्स इसका जो होगा वो करेक्ट सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के लिए भी हमें कॉन्टैक्ट की जरूरत नहीं है, तो इसमें कॉन्टैक्ट टाइप का फोर्स कौन सा आ जाएगा, फ्रिक्शनल फोर्स। ठीक है, आगे चलें, आगे बढ़ते हैं बच्चों। सवाल नंबर 11, part of eye which control the light entering is called. तो बच्चों जो लाइट एंटर करती है सबसे पहले वो आइरिस के ऊपर करती है। ठीक है, इस आइरिस के कारण ही वो जो लाइट है वो हमें, अ, एंटरिंग पॉइंट है हमारा लाइट का, तो यहाँ पर जो हमारा इसका सॉल्यूशन आ जाएगा वो आ जाएगा आइरिस। ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। Question number 12, the diminished virtual image can be formed only in. तो एक तो इमेज कैसी है, वर्चुअल, दूसरी डिमिनिश्ड। तो बच्चों याद कीजिए डिमिनिश्ड इमेज कब बनती थी, जब हमारा एक कॉन्केव मिरर हम यूज में लेते थे और हम कुछ पैरा एक्सियल रेज को, कुछ पैरा एक्सियल रेज को हम क्या करते थे, इसकी प्रिंसिपल एक्सिस के, अ, पैरेलली हम सेंड करते थे, तो ये जहाँ पर आकर के मिलती थी वो जो पॉइंट होता था, यहाँ पर जो इमेज बनती थी वर्चुअल बनती थी और डिमिनिश्ड। तो हमने कौन से मिरर का यहाँ पर यूज किया था, कॉन्केव मिरर का यूज किया था। तो यहाँ पर आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, कॉन्केव मिरर। जो भी पैराएक्सियल रेज हैं, जो पैरेलल एक्सिस, अ, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चल रही हैं, वो आफ्टर the reflection जहाँ पर जाके मिलती हैं वो होता है फोकस पॉइंट, वहाँ एक डिमिनिश्ड इमेज बनती है। तो ये सब किसमें होता है, अ, कॉन्केव मिरर में। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े।
इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 13 पर। Two objects repel each other, this repulsion could be due to. तो बच्चों जो रिपल्शन अगर हो रहा है तो रिपल्शन तो दो ऑपोजिट पोल्स के बीच में भी हो सकता है, अगर मैग्नेट दी हुई है हमारे को, जैसे नॉर्थ और नॉर्थ पोल एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल, और दो पॉजिटिव चार्ज भी एक दूसरे को रिपेल करते हैं, दो नेगेटिव चार्ज भी एक दूसरे को रिपेल करते हैं। तो अगर रिपल्शन की बात आती है तो वो तो एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी हो सकता है जो चार्जेस के बीच में आया, सेम सिमिलर टाइप के चार्जेस के बीच में, सिमिलर पोलैरिटी वाले चार्जेस के बीच में। और मैग्नेटिक फोर्स की बात करें हम तो दो पोल्स के बीच में भी आता है, एन एन पोल एक दूसरे के पास ले और रिपेल करेंगे। तो इसका मतलब है रिपल्शन की जहां तक बात कर रहे हैं तो वो आइदर मैग्नेटिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कुछ भी हो सकता है, बराबर। चले आगे, बहुत बढ़िया। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों, question number 14, if we apply oil on the door hinges the friction will. तो बच्चों अगर हम ऑयल uh, अप्लाई करेंगे, कब्जों पर अगर तेल लगा देंगे तो जो घर्षण होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। कम होने के कारण ही हम क्या करते हैं, ऑयलिंग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा डिक्रीजेस, ठीक है। ओके चले आगे, वेरी गुड, इसको हटा देते हैं, हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 15। An object is vibrating at 50 hertz, what is the time period. तो हम जानते हैं बच्चों जो टाइम पीरियड हमारे पास होता है वो फ्रीक्वेंसी का रिवर्स होता है। तो टाइम पीरियड किसके बराबर हो जाएगा, one by fifty. One by fifty का मतलब कितना हो जाएगा बच्चों, zero point zero two second, correct. तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा बन जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। ओके चलिए आगे चलते हैं। Next question is a toy car released with the same initial speed will be travel farthest on. अगर किसी टॉय कार को हमने इन चार कंडीशंस के अंदर रिलीज किया है with the same initial speed, तो सबसे ज्यादा फारदेस्ट कौन सी कार जाएगी, हमसे ये पूछा गया है। तो बच्चों जहां पर फ्रिक्शन मिनिमम होगा वो कार फारदेस्ट जाएगी। तो यहाँ फ्रिक्शन सबसे ज्यादा मिनिमम किसमें होगा, मडी सरफेस में तो फ्रिक्शन होगा। पॉलिश्ड मार्बल सरफेस, बिल्कुल पॉलिश की हुई, जहां फ्रिक्शन बिल्कुल मिनिमम है वहां पर कार फारदेस्ट जाएगी, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स उसकी स्पीड कम नहीं कर पाएगा। तो हमारे पास इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बच्चों, सेकंड ऑप्शन, ठीक है ना। तो यहाँ पर बच्चों हम अपने ये जो साइंस के जो सोल्यूशन है वो यहीं समाप्त करते हैं। Okay, thank you.
Hello everyone, myself Kavita Rajpuri, Team CLC. Today we will discuss about DTSE exam HARYANA. Question number 17 है हमारे पास, which of the following is a false statement. यानी हमें देखना है कि कौन सा एक स्टेटमेंट है जो फॉल्स है। फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, oxygen is a non metal, तो ये तो क्या है, बिल्कुल ही ट्रू स्टेटमेंट है।
आगे देखिए आयरन इज ए मेटल, ये भी क्या है, एक ट्रू स्टेटमेंट है। नेक्स्ट देखते हैं मरकरी इज ए मेटल, ये भी क्या है बच्चों, एक ट्रू स्टेटमेंट है, यानी ये तीनों ही ट्रू है। तो लास्ट ऑप्शन देखते हैं जर्मेनियम इज ए मेटल। तो बच्चों हम जानते हैं कि जो जर्मेनियम होती है वो क्या होती है, एक मेटलॉइड होती है। इसका मतलब ये एक फॉल्स स्टेटमेंट हो गया। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमें पूछा गया था फॉल्स स्टेटमेंट, तो फॉल्स हमारे पास यही था, germanium is a metal. Next question हम देखते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है eighteenth number question, atomic number of potassium is, यानी हमें बताना है कि पोटेशियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन तो इजीली समझ आ गया होगा। तो हम जानते हैं कि जो पोटेशियम होता है वो नाइनटीन्थ नंबर पे आता है। इसका मीनिंग है ये हो गया कि इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है बच्चों, 19, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, बिल्कुल करेक्ट। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा बच्चों, which of the following is a metal, which of the following sorry which of the following is not a metal. Question है हमारे पास, निम्न में से कौन सी एक धातु नहीं है, यानी हमें देखना है कि कौन सी एक मेटल नहीं है। देखिए बच्चों, मैग्नीशियम क्या होती है, मेटल होती है। टंगस्टन क्या होती है, मेटल होती है। फेरस क्या होती है, मेटल होती है। लेकिन फास्फोरस कभी भी मेटल नहीं होती है। फास्फोरस तो क्या होती है बच्चों, एक नॉन मेटल होती है। यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास materials which can be compressed और स्क्रैच्ड इजीली आर कॉल्ड, यानी पदार्थ जिन्हें आसानी से संपीड़ित किया अथवा खरोंचा जा सकता है वो क्या कहलाते हैं। तो हम जानते हैं कि इजीली हम जिन्हें कंप्रेस कर सकते हैं और स्क्रैच्ड कर सकते हैं वो मटेरियल क्या होते हैं बच्चों, सॉफ्ट मटेरियल के होते हैं। यानी क्या होते हैं, सॉफ्ट मटेरियल। फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है natural fibre is, natural fibre is और आर, यानी हमें देखना है कि ऑप्शंस में से कौन सा है जो नेचुरल फाइबर है। देखिए कॉटन, तो बच्चों हम जानते हैं कि कॉटन क्या होता है, एक नेचुरल फाइबर होता है। वूल भी क्या होता है बच्चों, एक नेचुरल फाइबर होता है। सिल्क भी क्या होता है बच्चों, एक नेचुरल फाइबर होता है। यानी यहाँ सारे के सारे नेचुरल फाइबर के एग्जाम्पल्स हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑल ऑफ दीज, यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
देखिएगा 22 नंबर क्वेश्चन है, petroleum is also known as, यानी पेट्रोलियम को और क्या कह सकते हैं? तो हम जानते हैं कि पेट्रोलियम को हम ब्लैक गोल्ड भी कह सकते हैं, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा हमारे पास है, which of the following is combustible, यानी आपको देखना है कि इनमें से कौन सा एक कंबस्टिबल होगा, यानी जलने वाला होगा। तो देखिए आयरन नेल कभी भी कंबस्टिबल नहीं होएगा, ग्लास भी कंबस्टिबल नहीं होएगा, स्टोन पीस भी कंबस्टिबल नहीं होता है, लेकिन पेपर को हम जला सकते हैं तो पेपर क्या हो जाएगा बच्चों, कंबस्टिबल हो जाएगा, यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन। देखिएगा, the non metal used in vulcanization of rubber is. Very very important question है कि रबर के वल्केनीकरण में हम कौन सी अधातु उपयोग में लेते हैं। तो बच्चों आप सभी लोग जानते हैं कि हम सल्फर नॉन मेटल क्या करते हैं, यहाँ यूज करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, twenty fifth number question, the metal that forms self protecting film of oxide to prevent corrosion is, यानी सेल्फ प्रोटेक्टिंग लेयर जो है वो ऑक्साइड की बन जाती है, तो इनमें से कौन सी वो मेटल है जो self protecting layer of oxide की फॉर्म करती है कोरोजन से बचने के लिए। तो हम जानते हैं कि जो एल्यूमिनियम होती है वो स्वतः सुरक्षा परत बना लेती है ऑक्साइड की, यानी यहाँ पे बच्चों क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ आ रहे होंगे ये आंसर्स। अब हम चलते हैं ट्वेंटी सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा twenty six number question, which of the following is an exhaustible natural resource, यानी समाप्त होने वाला प्राकृतिक संसाधन कौन सा है। तो बच्चों आप ऑप्शंस पढ़िए, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। देखिएगा एयर, बच्चों एयर क्या एक एग्जॉस्टिबल नेचुरल रिसोर्स है? तो हम बोलेंगे नहीं जी। सनलाइट क्या एग्जॉस्टिबल नेचुरल रिसोर्स है? तो हम बोलेंगे नहीं। लेकिन बच्चों जो कोल होता है वो समाप्त होने वाला प्राकृतिक संसाधन है, यानी ये एक नेचुरल एग्जॉस्टिबल रिसोर्स हो गया कोल, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty seventh number question, coal dash in colour. बताइए बच्चों, बहुत ही आसान सा है, कोल किस कलर का होता है? तो आप लोग कहेंगे ब्लैक कलर, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन, देखिए twenty eighth number question, Oldest form of fossil coal is, यानी जीवाश्म कोल का प्राचीनतम रूप कौन सा है? तो बच्चों हम जानते हैं कि जो एंथ्रासाइट होता है वो क्या होता है, oldest form of fossil coal होता है। यानी यहाँ पे एंथ्रासाइट यानी सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है। देखिए the units used in the formation of a polymer, यानी पॉलीमर के फॉर्मेशन में कौन सी यूनिट्स यूज होती है? तो बच्चों ध्यान रखना मोनोमर यूनिट्स क्या होती है, पॉलीमर के फॉर्मेशन में यूज होती है, यानी सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ करेक्ट। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है the polymer of vinyl chloride is named as. तो ध्यान रखना वाइनिल क्लोराइड की अगर हम यूनिट यूज करते हैं तो उससे जो पॉलीमर बनता है उसका नाम होता है पॉलीवाइनिल क्लोराइड, और जिसे शॉर्ट फॉर्म में बच्चों हम बोलते हैं पीवीसी। तो पीवीसी आप लोगों को जिस ऑप्शन में दिख रहा है वो करेक्ट हो जाएगा, और पीवीसी हमें दिखाई दे रहा है फर्स्ट ऑप्शन में, यानी फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाता है, बिल्कुल ही करेक्ट। देखिएगा next question, which of the following is a synthetic polymer, यानी जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं इनमें से कौन एक ऐसा होगा जो सिंथेटिक पॉलीमर को डिनोट करेगा। बच्चों देखिए स्टार्च सिंथेटिक पॉलीमर नहीं होता है, नेचुरल होता है। प्रोटीन भी कैसा होता है बच्चों, नेचुरल होता है। सेल्यूलोज भी कैसा होता है बच्चों, नेचुरल होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए नाइलॉन क्या हो जाता है बच्चों, एक सिंथेटिक पॉलीमर हो जाता है, यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास बच्चों atomic number of aluminium is, यानी एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर क्या है। तो हम जानते हैं कि जो एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर होता है बच्चों वो होता है थर्टींथ, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है नोबल मेटल्स आर, यानी ऑप्शंस में से एक ऑप्शन ऐसा होगा जो नोबल मेटल्स को डिनोट करेगा। बच्चों नोबल मेटल्स यानी ऐसे मेटल्स जो बहुत ही लेस रिएक्टिव होती है। तो हम जानते हैं कि जो सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम है, ये तीनों की तीनों क्या कहलाती है बच्चों, नोबल मेटल कहलाती है। तो सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को पूरा का पूरा ये सॉल्यूशन समझ आ गया होगा। Thank you for watching. जय CLC.
Hello students, we will discuss about the solution for HARYANA DTSE for class 8. Science वाला पार्ट हम डिस्कस कर रहे हैं और बायोलॉजी जो है ये आपकी क्वेश्चन नंबर 34 से स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ से हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी वाला पोर्शन। तो पहला क्वेश्चन जो है 34 जो आपके सामने आया है, it is in humans where does the development of fertilized egg takes place, यानी निषेचन के बाद हम बात कर रहे हैं तो निषेचित अंडे का विकास कहाँ होता है। ठीक है, तो ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ना है आपको कि फर्टिलाइजेशन जो है ये हो चुका है और अब आगे डेवलपमेंट उसका कहाँ होगा। तो फर्टिलाइजेशन के बाद आपको पता है जो एग है ये यूट्रस में आएगा, इम्प्लांट होगा और उसका फर्दर डेवलपमेंट जो है यूट्रस में होगा, यानी गर्भाशय में होगा। उसका आगे का जो विकास है ये गर्भाशय में होने वाला है। ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन नंबर 3 है ये इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। ओके, इसके बाद देखिए हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए 35। तो sets of reproductive parts are given below, यहाँ प्रजनन अंगों के समुच्चय नीचे दिए गए हैं और आपके सही किसके लिए ढूंढना है, मानव नर के लिए आपको सही समुच्चय यहाँ पर ढूंढ लेना है, ह्यूमन मेल के लिए। तो आप देखिए यहाँ पर एक एक की बात करेंगे, टेस्टिस मेल में है, ठीक है, लेकिन यूट्रस यहाँ मेल में नहीं है तो ये गलत हो जाएगा। Testis, sperm duct and penis, ये वाला सही लग रहा है हमें। ओवरी ये नहीं आएगा और ओवरी ये मेल में नहीं आएगा। तो आप देखिए नर की अगर आप बात करेंगे तो वृषण, शुक्राणु वाहिनी और शिश्न, ये जो यहाँ पर समुच्चय है, ये जो यहाँ पर आपको ग्रुप नजर आ रहा है, ये मेल के लिए सही होगा। तो ये जो सेकंड ऑप्शन है ये आपका यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 36। तो यहाँ पर मेथड्स आपको दिए हुए रिप्रोडक्शन के और हाइड्रा में पूछा गया है कि हाइड्रा में यहाँ पर कौन सा मेथड जो है ये यहाँ पर काम आएगा। तो आप देखिए यहाँ ऑप्शंस आपके दिए हुए binary fission, multiple fission, budding and spore formation. तो डायरेक्ट यहाँ आप जब एग्जांपल्स इसके देखते हैं तो आप जानते हैं कि जो मुकुलन विधि जो है बडिंग प्रोसेस की एक यहाँ बड यहाँ बनेगी मेन प्लांट बॉडी के साथ और फिर डिटैच होकर नया वो ऑर्गेनिज्म जो है वो बना लेती है। तो बडिंग वाला जो प्रोसेस है इसमें हम एग्जाम्पल देखते हैं हाइड्रा का। तो हाइड्रा में जो रिप्रोडक्टिव प्रोसेस है that is budding. तो थर्ड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 के लिए। यहाँ पूछा गया है which one of the following is the correct sequence of reproductive events. प्रजनन घटनाओं का सही अनुक्रम आपको पहचान लेना है कि पहली घटना कौन सी होगी, अंतिम घटना यहाँ पर कौन सी होगी। तो हम यहाँ बात करते हैं गैमेट फॉर्मेशन, बिल्कुल सही है, पहली घटना है, लेकिन गैमेट फॉर्मेशन के बाद डायरेक्ट जायगोट फॉर्मेशन आ गया है तो ये गलत हो जाएगा, ये वाला नहीं मानेंगे हम। इसके बाद देखिए अगला देखते हैं, गैमेट फॉर्मेशन सही बात है, गैमेट फॉर्मेशन के बाद फर्टिलाइजेशन हो जाता है, फर्टिलाइजेशन होते ही क्या हो जाएगा, जायगोट बन जाएगा, जायगोट बनते ही एम्ब्रियो बन जाएगा, एम्ब्रियो बनने के बाद फीटस यहाँ पर फॉर्म होगा और ह्यूमन बेबी का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन ही आपका बिल्कुल सही यहाँ देख, देखिए यहाँ बैठ रहा है कि युग्मक निर्माण के पश्चात आपको पता है निषेचन होता है, निषेचन के बाद, बाद क्या बनता है, युग्मनज, युग्मनज परिवर्तित हो जाएगा। भ्रूण के अंदर यहाँ गर्भ निर्माण होगा और मानव शिशु का निर्माण हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन ही जो है ये आपका बिल्कुल सही आपको दिखाई दे देगा कि सारे सीक्वेंस जो हैं बिल्कुल प्रॉपर अरेंज किए गए हैं सेकंड ऑप्शन में ही। तो सेकंड ऑप्शन ही यहाँ पर आपको करेक्ट हो जाएगा। आगे के ऑप्शंस में आप देखेंगे तो निषेचन यहाँ पहले ही आ गया है और यहाँ युग्मक निर्माण के बाद निषेचन है, परंतु भ्रूण यहाँ पहले ही आ गया है, ठीक है, क्योंकि युग्मनज यहाँ बाद आ रहा है। तो सेकंड ऑप्शन जो होगा ये आपका करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 37 के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट 38 के लिए। तो who is the carrier of malaria disease? Malaria disease का यहाँ पर कैरियर पूछा गया है, मलेरिया रोग का वाहक पूछा गया है। तो ऑप्शंस हम देखते हैं, एडीज, एडीज नहीं हो सकता, ये किसके लिए है, ये डेंगू के लिए है, ठीक है। इसके बाद आ गया है आपका एनाफिलिस, तो हम यहाँ पर जान लेंगे फीमेल एनाफिलिस जो है यही मलेरिया का कॉज है। एनाफिलिस जो है फीमेल मादा एनाफिलिस यहाँ मलेरिया का कॉज हो जाता है, तो ऑप्शन आपका यही सही हो जाएगा, क्योंकि रैट आगे आ गया है चूहा, तो ये यहाँ पर ऑप्शन नहीं हो सकता, उपरोक्त सभी हम ले नहीं सकते। तो यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मलेरिया के केस में, मलेरिया के लिए। ओके, इसके बाद आप देखिए हम बात करते हैं यहाँ फाइंड ऑड वन आउट, एक जो सबसे अलग है उसको आपका चयन करना है, कोई भी विषम जो आपको यहाँ दिखाई देता है उसका आपको चयन करना है। तो देखिए किस आधार पर आप चयन करेंगे, कॉलेरा नाम दिया गया है, टाइफाइड, पोलियो और टीबी। तो यहाँ पर आप ध्यान क्या देंगे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हैजा, टाइफाइड और टीबी ये तो सारे बैक्टीरियल डिजीजेस हैं, लेकिन यहाँ पर पोलियो जो है ये सबसे अलग रोग यहाँ पर आपको दिखाई देगा जिसका कारक यहाँ पर अलग होगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है ये इन तीनों से अलग है, पोलियो इन तीनों से अलग आपको यहाँ दिखाई देगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री को आप यहाँ पर सही मार्क कर देंगे, यही अलग है इन तीन, इन चारों में से, इन तीन के साथ अगर हम दिखाएं तो पोलियो वाला ऑप्शन आपको अलग दिखाई देगा। ओके, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी में। तो फोर्टी में आप देखिए which bacteria is responsible for the formation of curd. दही की हम जब बात करते हैं कि दही के निर्माण के लिए कौन सा जीवाणु है, कर्ड फॉर्मेशन के लिए कौन सा बैक्टीरिया है, तो यहाँ पर देखिए लैक्टोबैसिलस जो है ये डायरेक्ट आपको मार्क कर देना है, लैक्टोबैसिलस, इसका आपने नाम कई बार सुना होगा कर्ड के लिए। तो फॉर्मेशन के लिए लैक्टोबैसिलस यहाँ पर जिम्मेदार होता है, यही उत्तरदायी होता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी में फोर्थ जो ऑप्शन हो जाएगा ये डायरेक्ट आपको अटेम्प्ट यहाँ पर कर लेना है। बाकी बैक्टीरियाज आप देखिए राइजोबियम, साइनोबैक्टीरिया, क्लोस्ट्रीडियम का यहाँ पर कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 41 में। ये भी एक डायरेक्ट अटेम्प्ट वाला क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन यहाँ पर बताई गई है, चेचक के टीके की बात यहाँ पर की गई है और ये पूछा गया है कि किस वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी। तो यहाँ एडवर्ड जेनर काफी फेमस यहाँ पर नाम आ जाता है स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन के लिए। एडवर्ड जेनर ने डिस्कवरी की थी इसकी स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन की। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये आपको डायरेक्ट यहाँ पर मार्क कर देना, ये आपका जो आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा 41 के लिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 42, यहाँ हम बात कर रहे हैं which pigment is present in chloroplast. तो क्लोरोप्लास्ट की हम बात कर रहे हैं हरित लवक। तो हरित लवक जहां ग्रीन पिगमेंट ग्रीन पिगमेंट आपको यहाँ पर मिलेगा, हरे रंग का वर्णक जिसके अंदर आपको यहाँ पर मिलता है वही पिगमेंट इसका हो जाएगा, that is chlorophyll. Chlorophyll यहाँ प्रेजेंट रहेगा, जिसकी वजह से प्लांट्स क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस, यहाँ फोटोसिंथेसिस वाला प्रोसेस जिसकी वजह से होता है प्रकाश संश्लेषण। तो हरित लवक में जो है क्लोरोफिल फर्स्ट ऑप्शन जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद हीमोग्लोबिन, जेंथोफिल्स ये यहाँ पर आपके क्रॉस हो जाएंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43। तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं और यहाँ आपको इनकरेक्ट, जो गलत आपको लगता है कथन, उसका आपको चयन कर लेना है कि इनमें से कौन सा गलत है। तो देखिए, cells were first observed in cork by Robert Hooke, ये सही हो गया। रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले सेल्स ऑब्जर्व की थी कॉर्क में, ठीक है, कॉर्क कोशिकाओं में रॉबर्ट हुक ने खोज की थी, ठीक बात हो गई ये। Cells without well organised nucleus are called pro, हाँ बिल्कुल सही बात है कि जिन सेल्स के अंदर वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता है, जिसको आप न्यूक्लियस एक पर्टिकुलर डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हैं क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उसके ऊपर नहीं होती है, उन कोशिकाओं को, उन सेल्स को प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं कहा जाता है, सही बात है। तीसरा यहाँ पर ऑप्शन आ गया egg of hen is a group of cells, नहीं ये गलत बात हो गई है। एग ऑफ सेल जो है आ, आपको बताया जो सेल्स हैं एग के अंदर, एग क्या है, एग एक सिंगल सेल की हम यहाँ पर बात करते हैं, तो ग्रुप ऑफ सेल्स जो है ये एग के लिए आप यूज नहीं कर पाएंगे, कोशिकाओं का समूह जो है ये अंडे के लिए आप काम में नहीं ले पाएंगे, मुर्गी का अंडा जो है, तो यही बात आपकी गलत हो जाती है यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में। तो तीसरा ऑप्शन जो है ये इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद देखिए plant cell have additional layer around itself known as the cell wall, ये तो सही हो गया ये बिल्कुल जवाब, क्योंकि पादप कोशिकाओं के ऊपर कोशिका भित्ति पाई जाती है, ठीक है, तो ये भी सही हो गया। तो तीसरा जो ऑप्शन हो जाएगा यही आपका इसके लिए आंसर होगा, यही मार्क करना है आपको। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 44 की हम बात करते हैं। फाउना एक वर्ड दिया गया है, फाउना कैसे प्रदर्शित करता है ये, तो आप आप जानते हैं इसके साथ दो नाम होते हैं, एक होता है फ्लोरा और एक होता है फाउना। तो हम फ्लोरा ये इंडिकेट करते हैं हम प्लांट्स के लिए और फाउना इंडिकेट करते हैं हम एनिमल्स के लिए। फ्लोरा एंड फाउना जो साथ में हम यूज करते हैं, तो फाउना यहाँ पर वर्ड दिया गया है तो फाउना वर्ड यूज होगा एनिमल्स के लिए। जो सेकंड ऑप्शन है जंतु, इसके लिए फाउना जो है ये यूज किया जाता है, तो जंतुओं के लिए ये जवाब सही हो जाएगा, आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। ओके, इसके बाद देखिए हम सेकंड क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 45 की। तो यहाँ पर लिखा हुआ है the process of conversion of fertile land into deserts. तो यहीं से आपको आंसर उठा लेना है कि जो उर्वरक भूमि है इसका रूपांतरण हो रहा है मरुस्थल में, यानी किसका निर्माण हो रहा है, डेजर्ट का निर्माण हो रहा है, मरुस्थल का निर्माण हो रहा है। तो यहीं से ही इसका जवाब आ जाएगा कि डेजर्ट का फॉर्मेशन हो रहा है तो प्रोसेस क्या है, डेजर्टिफिकेशन। जो फर्टाइल लैंड है वो किसमें कन्वर्ट हो रही है, डेजर्ट में, तो डेजर्टिफिकेशन इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। मरुस्थल का निर्माण हो रहा है उर्वरक भूमि का, तो यहाँ मरुस्थलीकरण सीधा इसका जवाब हो जाएगा आंसर नंबर 4, जो फोर्थ ऑप्शन है ये सही हो जाएगा इसमें।
इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 46 की हम बात करते हैं और यहाँ पर कुछ स्पीशीज का दिया हुआ है कि found in exclusively in a particular area. यहाँ से आपको इसका जवाब उठा लेना है कि वो स्पीशीज जो केवल एक पर्टिकुलर एरिया में आपको मिलेंगी, उसके अलावा उस एरिया के बाहर वो स्पीशीज नहीं मिलती हैं, विशेष क्षेत्र में ही वो स्पीशीज आपको मिलेगी। और ऐसी स्पीशीज को हम क्या कहते हैं, that are endemic species. ऐसी स्पीशीज होती हैं एंडेमिक स्पीशीज, जो स्पीशीज उस पर्टिकुलर एरिया के अलावा आपको और कहीं भी नहीं मिलती हैं। उसके अलावा एंडेंजर्ड, एक्सटिंक्ट और थ्रेटन्ड ये ऑप्शंस यहाँ काम नहीं करेंगे। तो विशिष्ट क्षेत्रीय या एंडेमिक जो स्पीशीज हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका जवाब मार्क कर देना है। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 47। तो यहाँ पर एक काफी इजी प्रोसेस दिया हुआ है कि आपको सेपरेट करने हैं ग्रेन्स, किससे, चाफ से आपको यहाँ ग्रेन्स सेपरेट करने हैं, दाने यहाँ से आपको अलग करने हैं भूसे से, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये प्रक्रिया है, सीधी सी प्रक्रिया, आपने थ्रेशर्स के नाम सुने होंगे, थ्रेशिंग वाली जो प्रक्रिया है, थ्रेशिंग, उसमें हम क्या करते हैं, फसल को उसमें डाला जाता है और वहां से जो ग्रेन्स हैं, दाने, उनको निकाल लिया जाता है, ठीक है, और बचा हुआ जो भाग है वो वापस दूसरी तरफ से बाहर आ जाएगा। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन है थ्रेशिंग वाला प्रोसेस, इसमें हम फसल से दानों को बाहर निकालने का कार्य करते हैं, दानों को अलग करने का कार्य करते हैं। तो तीसरा ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाता है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 48, यहाँ पर दिया हुआ है which of the following are the examples of kharif crops. तो रबी और खरीफ, यहाँ पर आपके पास दो तरह की क्रॉप्स है, आप जो आप पढ़ते हो उसमें खरीफ वाला जो एग्जाम्पल है ये इसमें से चूज कर लेना है, कौन कौन सा जोड़ा यहाँ पर खरीफ का हो जाता है। तो वीट एंड मेज ये नहीं होगा, वीट में नहीं होगा, ग्राम एंड मेज ग्राम में भी नहीं होगा, पैडी एंड मेज ये वाला जो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3 यानी धान और मक्का, ये जो तीसरा ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल सही इसका जवाब हो जाएगा। धान और मक्का ये दोनों ही कौन सी क्रॉप्स हैं, ये खरीफ क्रॉप्स के अंडर आपको दिखाई देती हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की। 2,4-D ये एक नाम दिया हुआ है एक केमिकल का और आपसे पूछा गया है कि यहाँ पर किसके रूप में इसका यूज किया जाएगा। तो आप देखिए वीडीसाइड्स के लिए इसको यूज किया जाता है, यानी एक्स्ट्रा जो प्लांट्स हैं जो हम, हम मानते हैं कि अनवांटेड, अनवांटेड जो प्लांट्स उग जाते हैं आपकी मेन क्रॉप के साथ, ठीक है, जिनको हम क्या कहते हैं वीड्स जिन्हें कहा जाता है, जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेंगे सॉइल से और आपकी क्रॉप को वो हार्म पहुंचा सकते हैं, उनको किल करने के लिए, उनको रिमूव करने के लिए 2,4-D का यूज किया जाता है। तो इसका जवाब जो होगा ये पहला ही हो जाएगा वीडीसाइड, यानी किसको मारने वाला, खरपतवार को मारने वाला, यानी खरपतवार नाशी। तो इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन, ये इसका जवाब हो जाता है, सही आंसर हो जाता है। इसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 50। इसमें देखिए the process of conversion of sugar into alcohol, ये देखिए यहाँ से शुगर्स का कन्वर्जन हो रहा है अल्कोहल में, अल्कोहल का फॉर्मेशन हो रहा है, अल्कोहल का फॉर्मेशन। तो आप देखिए कौन से प्रोसेस में होगा, फोटोसिंथेसिस नहीं, यहाँ पर नहीं होता है, ये प्लांट्स का फूड बनाने का प्रोसेस है। फर्मेंटेशन यहाँ जवाब सही हो जाएगा क्योंकि इवेपोरेशन यानी वाटर का इवेपोरेशन प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है, ट्रांसपीरेशन का प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है, नहीं, यहाँ पर जो फर्मेंटेशन का प्रोसेस है वही हम जानते हैं कि अल्कोहल फॉर्मेशन का प्रोसेस जो होगा यह आपका फर्मेंटेशन होगा। अल्कोहल हम बनाते हैं फर्मेंटेट करने के बाद, फर्मेंटेशन करने के बाद, यानी किण्वन जो है इसका सेकंड ऑप्शन यही इसका करेक्ट हो जाएगा, जहां शुगर्स का कन्वर्जन होगा अल्कोहल के अंदर। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 2। तो ये सभी आपके क्वेश्चंस हो चुके हैं बायोलॉजी बायोलॉजी पोर्शन के। Okay, thank you, best of luck.
Good morning students, welcome to the video solution of class 8, myself AD Vyas team mathematics. The question number है 51, the value of 1 upon 2 divide by 3 by 5 is equal to, तो वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हो गया 1 अपॉन 2, फ्रैक्शन का फ्रैक्शन के साथ में डिवाइड का कर दोगे मल्टीप्लाई और आगे वाले नंबर का क्या हो जाएगा reciprocal, it is 5 upon 3। Now it is equals to 1 को 5 से मल्टीप्लाई करने पे मिलेगा 5 और डिवाइड में 2 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा 5 अपॉन 6। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 4। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 52, the associative property is applicable to. Associative property के बारे में पूछा गया है, तो एसोसिएटिव देखो a plus b plus c is equals to a plus b plus c। तो एसोसिएटिव में क्या हुआ, कम से कम 3 इंटीजर्स अपने पास में चाहिए जिनमें ऐड करने का प्रेफरेंस कुछ भी हो सकता है कि आप पहले b और c को ऐड कर लो या फिर a और b को ऐड कर लो। सेम होता है मल्टीप्लिकेशन के लिए, a multiply b multiply c is equals to a multiply b and then multiply by c। दोनों ही केसेस में RHS और LHS दोनों टर्म क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ठीक है, तो ये केवल और केवल दो ऑपरेशन के लिए एप्लीकेबल है, एक तो हो जाएगा आपका एडिशन के लिए और दूसरा हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन के लिए। ठीक है, तो इसका ऑप्शन चला जाएगा एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन ओनली। बाकी एडिशन सब्ट्रैक्शन होगा नहीं, सब्ट्रैक्शन जहां पर भी है वहां पर ये गलत हो जाएगा, सब्ट्रैक्शन है ये भी गलत है, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन ये भी गलत है, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही रहेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 53, वैल्यू फाइंड आउट करनी है, minus minus ten upon three multiply minus में fifteen upon two multiply seventeen upon nineteen और मल्टीप्लाई में लास्ट में क्या दिया हुआ है 0। तो 0 की वजह से कुछ भी कैलकुलेशन आपको करने की जरूरत नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा ultimately it is equals to 0, option number first.
नेक्स्ट है 54, what should be added to minus upon seven, uh, minus seven upon three. इसमें आप कितना ऐड करोगे कि आपको आंसर क्या मिल जाए, थ्री अपॉन सेवन। तो ये जो ब्लैंक स्पेस है ये निकालने के लिए आप क्या करोगे, it is equals to three upon seven transpose करेंगे तो minus seven upon three R H S पे जाएगा तो क्या हो जाएगा, positive seven upon three. Value find out करोगे, एलसीएम आ जाएगा twenty one, nine plus forty nine, it is fifty eight upon twenty one. तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो पूर्ण संख्याओं का अंतर छियासठ है, संख्याओं का अनुपात दो अनुपात पांच है, तो संख्याएं हैं, तो देखो टू होल नंबर्स, तो होल नंबर मैंने क्या मान लिया और रेशियो दिया हुआ है टू रेशियो फाइव, तो टू रेशियो फाइव है तो पहला नंबर हो जाएगा टू एक्स और दूसरा नंबर क्या हो जाएगा फाइव एक्स। इन दोनों का आपको दिया हुआ है डिफरेंस, डिफरेंस कितना है सिक्सटी सिक्स, तो बड़ा नंबर अपने पास में फाइव एक्स है, छोटा नंबर टू एक्स है, तो डिफरेंस यानी कि बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर, तो five x minus two x equals to sixty six, three x equals to sixty six और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, डिवाइड बाय थ्री करोगे it is twenty two. तो ये तो हो गई एक्स की वैल्यू। नंबर आपके पास में टू एक्स और एक है फाइव एक्स, तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई कर दो, एक तो आ गया फोर्टी फोर और फाइव को मल्टीप्लाई करोगे एक्स की वैल्यू से ट्वेंटी टू से, तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड टेन। तो दो आंसर आ गए अपने पास में, जो दो वैल्यूज अपने पास में थी होल नंबर थे, एक हो गया फोर्टी फोर और एक हो गया वन हंड्रेड टेन, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका थ्री। नेक्स्ट है that three m is equals to five m minus eight upon five, तो m की वैल्यू को एक तरफ रखोगे तो ये हो गया फाइव एम, थ्री एम को ट्रांसपोज करेंगे तो ये हो गया माइनस में three m minus eight upon five इधर आएगा तो एट अपॉन फाइव, तो फाइव एम माइनस थ्री एम कितना हो गया टू एम इक्वल्स टू कितना हो गया एट अपॉन फाइव, टू से एट कैंसिल हो जाएगा फोर टाइम, तो m की वैल्यू फाइनली अपने पास में आ जाती है फोर अपॉन फाइव। तो फोर अपॉन फाइव कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर टू। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन, क्या कहता है कि यदि ए और सी एक समांतर चतुर्भुज के दो सम्मुख कोण है, तो देखो अपोजिट एंगल होते हैं तो समांतर चतुर्भुज में अपोजिट एंगल कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, तो एंगल ए और सी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही हो जाएगा। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, यदि ए और बी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण हैं, कौन से एंगल हो गए, एडजेसेंट एंगल हो गए, तो एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं, एडजेसेंट एंगल का सम, अब ये हो गया समांतर चतुर्भुज, तो एडजेसेंट एंगल का सम क्या होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो ए बराबर सत्तर दे दिया, ये मैंने ए कह दिया, ये कितना हो गया सत्तर डिग्री, तो बी कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी में से सत्तर को माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा एक सौ 10 डिग्री। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन नंबर है 59, which of the following quadrilateral have two pairs of adjacent side equal. अब देखो क्या कहता है, quadrilateral two pair of adjacent side. तो देखो दो पेयर हैं अपने पास में, एडजेसेंट साइड के क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो एक तो आ जाता है अपने पास में काइट, ये दोनों एडजेसेंट साइड एक दूसरे के इक्वल होती है और ये दोनों एक दूसरे के इक्वल होती है। स्क्वायर में चारों साइडें बराबर होती हैं, अपने को एग्जैक्ट क्या चाहिए, two pair of adjacent side क्या होनी चाहिए, इक्वल। तो काइट स्क्वायर में नहीं जाएगा। और रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स कैसी होती हैं, बराबर होती हैं, और एडजेसेंट साइड बराबर नहीं होती, तो रेक्टेंगल का भी ऑप्शन क्या चला जाएगा, गलत हो जाएगा। फिर आएगा रोम्बस और काइट में, ये हो गया आपके पास में रोम्बस। अब रोम्बस में भी, रोम्बस में चारों साइड बराबर होती है, ठीक है, ये तो इसमें दो एडजेसेंट साइड कैसी हैं, बराबर हैं, लेकिन यहां पर अपने को क्या चाहिए कि आसन भुजाओं के दो जोड़े समान हैं, ठीक है, लेकिन इसमें जो दोनों जोड़े हैं भाई ये और ये और ये और ये दोनों चारों ही क्या हो गई यहाँ पर बराबर हो गई। तो एग्जैक्टली अपने को एडजेसेंट साइड के बारे में चाहिए। अब यहाँ पर क्या कहता है, रोम्बस का भी यहाँ पर काम खत्म हो जाएगा। अब दोनों में ही डायगोनल कैसे होते हैं, एक दूसरे को 90 डिग्री के ऊपर इंटरसेक्ट करते हैं। और तीसरी बात क्या हो गई इसके, और डायगोनल are not equal, तो इसमें डायगोनल एक दूसरे के इक्वल भी नहीं होते, तो ऑप्शन क्या चला जाएगा आपका, काइट। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समांतर चतुर्भुज की रचना करने के लिए हमें जानना आवश्यक है। तो समांतर चतुर्भुज की रचना करनी है, तो समांतर चतुर्भुज में क्या हो गया, आपके पास में चार साइडें होंगी, अपोजिट साइड्स एक दूसरे के इक्वल होंगी, ठीक है, और जो एडजेसेंट एंगल है उनका सम 180 डिग्री होता है। तो दोनों में से कोई ना कोई एक एंगल अपने को चाहिए, क्योंकि जब भी बनाओगे तो एक अगर साइड अपने को ये मिल गई तो दूसरी अपन एज्यूम कर लेंगे कि भाई जो इसकी अपोजिट साइड आएगी वो बराबर हो जाएगी। तो एक तो साइड ये अपने को चाहिए, दूसरी साइड की भी मेजरमेंट चाहिए, और इन दोनों के बीच में बनने वाला जो एंगल है या इधर से जो बनने वाला एंगल है, कोई भी एक एडजेसेंट एंगल अपने को चाहिए। तो देखो length of its parallel side, तो उससे काम नहीं चलेगा। लेंथ ऑफ पैरेलल साइड आप लोगे तो एंगल के बारे में यहाँ पर कोई डिक्लेरेशन नहीं आएगा। फिर है मेजर ऑफ इंटीरियर एंगल, तो केवल और केवल इंटीरियर एंगल के थ्रू एक समांतर चतुर्भुज का निर्माण नहीं किया जा सकता, ठीक है, उसकी लेंथ अपने को जरूरी होती है। Two adjacent sides and one angle, तो ये ऑप्शन नंबर 3 इसका चला जाएगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, एक बहुभुज जिसके विकर्णों का कोई भी भाग उसके बाहरी भाग में नहीं होता है। तो ये एक डेफिनेशन है सीधी सीधी किसकी, कॉनकेव फिगर की। क्या कहता है, polygon that have any portion of their diagonals in their exterior, यानी कि डायगोनल का कुछ भी पार्ट अगर शेप के बाहर चला जाता है तो वो अपने पास में होते हैं कॉनकेव पॉलीगन, ठीक है। और अगर बाहर नहीं जाता है तो ऑप्शन होना चाहिए था कॉन्वेक्स। तो इस कंडीशन में अपने पास में जो आंसर रहेगा वो है ऑप्शन नंबर 4। फिर है 62, एन भुजाओं वाले बहुभुज के सभी आंतरिक कोणों का योग दिया जाता है। तो देखो यहाँ पर सीधा सीधा फॉर्मूला होता है n minus two multiply by one eighty, जो कि इस ऑप्शन में नहीं है, थोड़ा सा मॉडिफाई करा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखो यही आएगा। जब मैं इसको 2 से मल्टीप्लाई करूं तो ये हो जाएगा टू एन माइनस फोर और यहाँ पर नाइन वन एटी की जगह हो जाएगा 90 डिग्री। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे, 2 कॉमन निकालोगे तो 90 से मल्टीप्लाई होके 180 हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा दिख रहा है, option number first. Next question है सात भुजाओं वाले उत्तल बहुभुज के सभी अंतःकोणों का योग। तो अंतःकोणों का योग किससे दिया जाता है, n minus two multiply by one eighty, और साइड आपके पास में है 7, तो एन की वैल्यू हो गई seven minus two multiply by one eighty degree. Seven minus two हो गया फाइव, फाइव को वन एटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 900 डिग्री। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा बहुभुज एक उत्तल बहुभुज है। कॉन्वेक्स फिगर के बारे में पूछा है। तो कॉन्वेक्स के लिए अभी अपन ने एक डेफिनेशन चेक करी है कि अगर डायगोनल का कुछ भी पार्ट अगर बाहर की तरफ जाता है तो वो हो जाएगा कॉन्केव, और बाहर की तरफ नहीं जाता तो हो जाएगा कॉन्वेक्स। तो आपको कॉन्वेक्स बताना है, ठीक है। जब इसका आप डायगोनल बनाओगे तो ये पॉइंट और ये पॉइंट को जब जोड़ोगे तो ये इसके इंटीरियर के बाहर जा रहा है, एक्सटीरियर में है, तो ये हो गया कॉन्केव। तो ऑप्शन ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर 2, ये पॉइंट और ये पॉइंट को मिलाओगे तो ये भी बाहर जा रहा है, यहां से डायगोनल बनाओगे तो ये भी कहां जा रहा है, एक्सटीरियर में है, तो ये तीनों ऑप्शन हो गए गलत। फिर ऑप्शन नंबर 3 आपका सही हो जाएगा, कहीं से भी इसका डायगोनल बनाने की कोशिश करेंगे तो वो इस शेप के अंदर ही रहेगा, ठीक। ये लो सारे के सारे डायगोनल इसी के अंदर हैं, तो ये हो जाएगा आपका कॉन्वेक्स पॉलीगन। तो ऑप्शन नंबर 3 सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, pictorial representation of data using symbol. तो पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन को आप कहते हैं क्या, पिक्टोग्राफ। कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, ऑप्शन नंबर 2 सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in a grouped data each of the group is called. Group data में जो भी ग्रुप होता है उसको हम क्या कहते हैं, क्लास इंटरवल, वर्ग अंतराल, ठीक है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आ गया 67, the difference between the upper class limit and lower class limit of a class interval is. Class interval की अपर क्लास, जैसे कि एक क्लास इंटरवल दे दिया कि 800 से 850 के बीच में जो भी है ये अपना क्लास इंटरवल हो गया।
ठीक है, अब अपर लिमिट ये हो गई और ये हो गई लोअर लिमिट, दोनों का डिफरेंस, तो जो दोनों का डिफरेंस होगा यहाँ पर अपने पास में डिफरेंस आएगा 50, वो होती है अपनी क्लास इंटरवल की, या तो उसको कहते हैं हाइट या फिर विड्थ इसको कह दिया जाता है। ठीक है, तो दोनों में से कौन सा ऑप्शन है, विड्थ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट है 68, how many natural numbers lie between 9 square and 10 square. तो यहाँ पर सीधा सीधा फॉर्मूला चलेगा टू एन, एन यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, जो छोटा नंबर आपके पास में है, दो नंबर है, एक तो है 9 का स्क्वायर और दूसरा हो गया 10 का स्क्वायर, दोनों में से छोटा नंबर कौन है, 9, तो दो को 9 से मल्टीप्लाई कर दो, नाइन टू जा एटीन, तो इनके दोनों के स्क्वायर के बीच में यानी कि 9 का स्क्वायर कितना हो गया 81, 10 का स्क्वायर कितना हो गया 100। अब इन दोनों के बीच में कितने नंबर्स एग्जिस्ट करते हैं, तो कितने हो जाएंगे 18, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है the square of which of the following would be even number. अब ये पूछा है कि भाई इनमें से कौन से नंबर का स्क्वायर करोगे तो वो इवन नंबर होगा। तो प्रॉपर्टी सीधी सीधी कि इवन का स्क्वायर करोगे तो इवन होगा, ओड का स्क्वायर करोगे तो ओड नंबर होगा। तो यहाँ पर इवन नंबर एक ही है जो कि है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका स्क्वायर करोगे तो वो क्या आएगा, इवन ही आएगा। ठीक है, आंसर देखो नेक्स्ट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 70, 25 can be expressed as the sum of the first consecutive odd number. तो फर्स्ट कितने ऑड नंबर यहां पर आएंगे इसको रिप्रेजेंट करने के लिए एज अ सम लिखने के लिए। ठीक है, देखो तो 25 को कैसे लिखोगे, फर्स्ट कितने ऑड नंबर यहां पर होंगे, पहला आ गया 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 और प्लस 9। तो ये अपने पास में प्रॉपर्टी चलती है, 25 है तो 5 का ये होता है स्क्वायर। ठीक है, तो फाइव, फर्स्ट 5 ऑड नंबर अपने पास में यहाँ पर आएंगे, तो कितने हो गए 1 2 3 4 5, तो ये हो गया इसका आंसर। तो कितने हो जाएंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट। फिर है next question 71, by which smallest number 90 must be multiply so as to make it a perfect square. तो 90 को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, तो 90 का देखो जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो कितना हो जाएगा, डायरेक्ट लिख लेते हैं। तो 90 is equals to 2 ये इसका प्राइम फैक्टराइजेशन हो जाएगा। अब परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो देखो एक तो पेयर ये बन रहा है, टू का पेयर नहीं बन रहा तो एक्स्ट्रा टू आपको चाहिए पेयर बनाने के लिए, फाइव का पेयर नहीं बन रहा तो एक्स्ट्रा फाइव चाहिए, तो देखो एक्स्ट्रा आपको क्या क्या चाहिए, फाइव और टू चाहिए मल्टीप्लीकेशन में, तो दोनों का मल्टीप्लाई कितना हो गया टेन, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy two, the smallest natural number by which seven hundred four must be divided. अब देखो सेवन हंड्रेड फोर को डिवाइड करना है, क्यों करना है, क्या बनाना है, परफेक्ट क्यूब बनाना है। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा, two multiply two multiply two, six time आपके पास में टू आ जाएगा और मल्टीप्लाई में इलेवन आ जाएगा। तो परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए थ्री थ्री का पेयर चलता है, तो एक पेयर तो ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, तो टू मल्टीप्लाई टू रह गया इसका क्यूब रूट निकालने के लिए। ठीक, और मल्टीप्लाई में एक इलेवन आ रहा है, इसका पेयर नहीं बन रहा है, तो यहाँ पर अगर इलेवन नहीं होता तो ये किसका क्यूब रूट हो जाता, टू मल्टीप्लाई टू फोर का। ठीक है, तो इसको भी तुम किससे डिवाइड करोगे, इलेवन से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब ऑप्शन में आंसर देखो क्या हो जाएगा, इलेवन। तो इस नंबर को इलेवन से डिवाइड करना पड़ेगा, क्या बनाने के लिए, परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अ क्यूबॉइड हैज डायमेंशन, एक क्यूबॉइड की डायमेंशन आपको दी हुई है फाइव सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर और फाइव सेंटीमीटर। अब इसका ये इसकी डायमेंशन हो गई five by two by five. अब क्या बनाना है, how many cuboid will be needed to form a cube, cube बनाना है इससे, तो क्यूब का मतलब क्या हो गया, पावर थ्री। तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, थ्री थ्री का पेयर बनाएंगे, तो देखो फाइव टू टाइम है, तो पेयर बनाने के लिए एक एक्स्ट्रा फाइव आपको चाहिए, टू यहाँ पर वन टाइम है, तो पेयर बनाने के लिए टू आएंगे यहाँ पर टू टाइम। तो देखो इनका मल्टीप्लाई कर लो, ये तो एक क्यूबॉइड का हो ही गया, और यहाँ पर कितने हो गए ये फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो इसका आंसर कितना चला जाएगा, ट्वेंटी आंसर। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, क्या कहता है, which of the following is true for any natural number, यानी कि कोई भी नेचुरल नंबर एन अपने पास में हो सकता है, नेचुरल नंबर होता है वन टू इनफाइनाइट, और इन तीन स्टेटमेंट में से आपको बताना है कि भाई कौन सा ट्रू है। तो देखो कोई भी लोगे तो एन की पावर टू है, तो कोई भी आप एक नेचुरल नंबर ले लो, ये ले लिया टू, टू की पावर टू कितना होता है फोर, और टू की पावर थ्री से कंपेयर करोगे तो टू की पावर थ्री कितना हो जाता है एट। तो जैसे जैसे सेम बेस की पावर बढ़ती जाएगी वो बड़ा होता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर पावर कम है, यहाँ पर पावर ज्यादा है, तो डेफिनेट है कि पावर ज्यादा वाली चीजें क्या होंगी, बड़ी होंगी। तो n to the power two greater than n power three, तो ये गलत है। N की पावर थ्री पावर ज्यादा है, सेम बेस की पावर कम है, तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा कि n की power three greater than n power two. अब तीसरा ऑप्शन पे ध्यान करो, तीसरा ऑप्शन ये है कि n square equals to N square equals to N की पावर थ्री। तो ये केवल और केवल वन के लिए ही प्रूव है। तो वन की power two is equals to one की पावर थ्री होता है कि आप अपने जानते हैं कि भाई वन की पावर कितनी भी कर दो, ठीक है, वो होता है हमेशा वन ही, तो वन इक्वल्स टू वन होता है। तो केवल और केवल ये एक ही कंडीशन के लिए ट्रू है, लेकिन बाकी के जो अदर नेचुरल नंबर की बात करेंगे तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाता है, गलत। तो हर जगह हम चेक करेंगे तो ये यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कोई भी नेचुरल नंबर की बात चलेगी तो एन की पावर थ्री ग्रेटर देन एन की पावर टू यहाँ पर होगा, ठीक है, ये हो गया ऑप्शन नंबर टू। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 75, what will be the unit digit of the cube root of a number and with eight. तो क्या बताना है, क्यूब रूट बताना है। What will be the unit digit, unit digit बतानी है of the cube root of a number. कोई भी नंबर हो सकता है लेकिन वो किससे एंड होता है, एट से वो एंड होता है। तो एट का एंड करोगे तो यहाँ पर अपन चेक करेंगे भाई किसका क्यूब रूट, तो किसका क्यूब करोगे कि एट हो जाए, या फिर एट का ही क्यूब रूट क्या होता है, टू होता है। तो जो भी ये नंबर होगा जिसमें यूनिट डिजिट क्या होगी, एट होगी, तो उसके क्यूब रूट में जो भी नंबर होगा वो टू से एंड होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है 76, the number of digits in the cube root of a six digit number is. कोई भी एक आपके पास में सिक्स डिजिट का नंबर है, ठीक है, और उसका क्या लेना है आपको, क्यूब रूट। ठीक है, तो क्यूब रूट में क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपके पास में फॉर्मूला चलेगा, कोई भी परफेक्ट क्यूब आपको बनाना है, ठीक है, तो परफेक्ट क्यूब में यहाँ पर डिजिट्स का आप क्या कर दोगे, आधा। यहाँ पर डिजिट आपके पास में कितनी है, छह, छह का आधा कितना हो जाएगा, तीन। तो इसके क्यूब रूट में कितनी डिजिट आ जाएंगी, सॉरी ये होता है आपका स्क्वायर के लिए, ठीक है। क्यूब रूट के लिए क्या करोगे, क्यूब रूट के लिए करोगे थ्री से डिवाइड। तो यहाँ पर देखो पेयर बनेगा टू का, टू का और टू का, छह डिजिट है, थ्री से डिवाइड कर दो तो कितनी डिजिट रह जाएंगी आपके पास में, दो डिजिट रह जाएंगी। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, टू। स्क्वायर में क्या कर देते हैं, डिजिट्स का आधा कर दिया जाता है, और इसमें क्या कर दिया जाता है, थर्ड पार्ट आपको लेना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर किसी भी सिक्स डिजिट के नंबर में कितनी डिजिट्स आ जाएंगी, टू आ जाएंगे। तो सेवेंटी सिक्स का आंसर कितना हो जाएगा, थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy seven, a person got a ten percent increase in his salary. तो मान लेते हैं कि भाई उसकी सैलरी कितनी है, एक्स है, और उसकी सैलरी कितनी बढ़ा दी, यानी कि प्लस कर दी, कितना परसेंट, टेन परसेंट, किसका, एक्स का। तो टेन परसेंट इंक्रीज करने के बाद में क्या कहता है, if his salary was fifty thousand, यानी कि उसकी ओरिजिनल सैलरी पहले कितनी थी, यानी कि एक्स की वैल्यू दे दी, कितनी दे दी, पचास हजार, तो ये उसकी सैलरी थी। Then the new salary is, यानी कि उसकी नई सैलरी क्या होगी, x plus ten percent of x करोगे तो पचास हजार का टेन परसेंट और लगाओगे, तो टेन परसेंट किसका, पचास हजार का, दो जीरो से दो जीरो चली जाएगी, कितना आ गया पांच हजार। तो इंक्रीमेंट कितने का हुआ, पांच हजार का। तो पचास हजार प्लस पांच हजार कितने हो जाएंगे आपके, पचपन हजार रुपए। तो ऑप्शन नंबर टू। फिर है next question seventy eight, two ratio five to the percent. तो दो रेशियो पांच को आपको कन्वर्ट करना है परसेंट में, तो ये कितना हो जाएगा, दो बट्टे पांच, परसेंट के लिए मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ये पांच से कैंसिल हो जाएगा कितनी बार, बीस बार। तो दो को बीस से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, फोर्टी परसेंट। तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर्टी परसेंट को। नेक्स्ट है seventy nine, the ratio of ten metre to ten kilometre. तो टेन मीटर का रेशियो निकालना है किसके साथ, टेन किलोमीटर। अब पहला काम ये है कि यूनिट तुम सेम करोगे, तो ये हो गया टेन मीटर, ये किलोमीटर है तो इसको भी मीटर में कन्वर्ट कर लो, तो ये कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड मीटर। अब यूनिट यूनिट सेम हो गई तो यूनिट से यूनिट कैंसिल हो जाएगी, और यहाँ से ये टेन से डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर रह गया वन और यहाँ पर रह गया थाउजेंड। तो ये रेशियो है वो क्या हो जाएगा, one ratio thousand. Option number three इसका सही होगा। फिर है next question eighty, the ratio of speed of cycle twelve metre per second. तो ये हो गया ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड, इसका रेशियो निकालना है स्पीड ऑफ स्कूटर जो कि है thirty six kilometre per hour, ये हो गया। अब ट्वेल्व मीटर पर सेकंड है, इसकी यूनिट हो गई मीटर पर सेकंड और इसकी यूनिट हो गई किलोमीटर पर आवर। तो सबसे पहला काम ये होगा कि इनकी यूनिट को सेम करेंगे। तो मीटर पर सेकंड है, इसको कन्वर्ट कर लोगे तो ये कितनी हो जाएगी, मीटर में कन्वर्ट करोगे तो ये हो गया छत्तीस हजार मीटर में, और आवर को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए छत्तीस सौ से डिवाइड कर दो तो ये किस में हो जाएगा, सेकंड में हो जाएगा। और छत्तीस सौ से छत्तीस हजार को डिवाइड करोगे दस बार जाएगा, मीटर पर सेकंड हो गया, ये भी मीटर पर सेकंड हो गया। फाइनली अपने पास में रहता है twelve ratio ten, unit same हो गई। अब इसका रेशियो आ जाएगा। अब दोनों के दोनों किससे डिविजिबल हैं, टू से, टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू फाइव जा टेन, रेशियो आ जाएगा six ratio five. Option number four correct होगा। फिर है next question eighty one, x square minus two x plus one, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है कब, जब x की वैल्यू वन है तो यहाँ पर रख दो, तो वन का स्क्वायर माइनस टू को मल्टीप्लाई वन से और प्लस वन, ये हो गया वन का स्क्वायर वन माइनस टू और plus one, one plus one two हो गया, टू में से टू जाएंगे कितना बचेगा जीरो। ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है eighty two, the number of like terms. अब लाइक टर्म बतानी है तो देखो यहाँ पर नाइन में x की पावर थ्री है तो लाइक टर्म अब x की पावर थ्री चेक करो, ये भी x की पावर थ्री है और ये भी x की पावर थ्री है, बच गई ये दोनों terms twelve x y square और सिक्सटीन एक्स स्क्वायर वाई। तो ये अनलाइक टर्म है तो इनको अपन कंसीडर नहीं करेंगे। तो कंसीडर करने वाली तीन है, nine x cube, eight x cube और ये सिक्स एक्स क्यूब। तो टोटल यहाँ पर लाइक टर्म कितनी हो गई थ्री, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है 83, द सम ऑफ, इन सब का सम करना है, तो ये हो गया five x square minus seven x square plus eight x square plus eleven x square और माइनस में है नाइन एक्स स्क्वायर। अब इनका सम देखो, पॉजिटिव टर्म को साथ में रखो, फाइव और एट कितना हो गया थर्टीन, और थर्टीन प्लस इलेवन कितना हो जाता है ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर। फिर नेगेटिव टर्म माइनस सेवन और माइनस नाइन कितना हो गया माइनस के सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। अब ट्वेंटी फोर में से सिक्सटीन जाएगा कितना बचेगा एट एक्स स्क्वायर बचेगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा eight x square, option number four. Next question है 84, घनाभ के कितने शीर्ष होते हैं, है ना। तो how many vertices does a cuboid have, तो क्यूबॉइड में आठ कितने होंगे, आठ वर्टिसेस वहां पर होते हैं, ठीक है। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखो 85 क्वेश्चन है, क्या कहते हैं त्रिभुजाकार पिरामिड में कितने फलक होते हैं। तो पिरामिड में, ट्रायंगुलर पिरामिड में फलक होते हैं चार, ठीक है। तो इस, इस तरीके से एक शेप बनती है और इसमें अपने पास में जो फलके हैं या बात करें फेसेस की, तो टोटल फेसेस होती है इसमें कितनी, चार। फिर है next question 86, if a polyhedron has vertices six, six vertices हैं, ट्वेल्व एजेस हैं, what is the number of faces. तो फेसेस का नंबर पूछा है, तो देखो यहाँ पर किसी भी सॉलिड के लिए अपने पास में एक फॉर्मूला चलता है जिसको अपन कहते हैं आइलर्स फॉर्मूला, ठीक है। और ये फॉर्मूला होता है किस किस में रिलेशन होता है, एजेस में, वर्टिसेस में एंड फेसेस में। तो जो रिलेशन है वो देखो क्या कहता है, F minus E plus V equals to, ये होता है टू, ये इसका होता है, आइलर ने फॉर्मूला दिया था। अब देखो फेसेस अपने पास में कितनी है, छह है, तो ये हो गया सिक्स, एजेस हैं ट्वेल्व तो माइनस ट्वेल्व, और प्लस we, we अपने पास में नहीं है, वी की वैल्यू निकालनी है, it is equals to two. तो सिक्स माइनस ट्वेल्व करोगे तो माइनस का सिक्स आएगा, राइट साइड में ट्रांसपोज करोगे तो v equals to कितना हो जाएगा टू प्लस सिक्स, तो वर्टिसेस कितनी हो जाएंगी एट। तो यहाँ पर number of vertices is it is equals to eight, तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर सही हो जाएगा। तो ये यहाँ पर बस इसी रिलेशन को ध्यान रखें और कुछ नहीं। फिर है next question, one metre cube is equals to centimetre cube में वैल्यू पूछिए, तो वन मीटर क्यूब होता है, तो वन मीटर को आप यूं कह सकते हो मीटर आ गया थ्री टाइम मल्टीप्लाई में, ठीक है, या फिर इसको यूं कह सकते हो कि भाई one metre multiply one metre multiply one metre, तो ये वन मीटर क्यूब हो गया। इसको सेंटीमीटर क्यूब में चेंज करना है तो एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर, मल्टीप्लाई यहाँ पर भी हंड्रेड सेंटीमीटर और मल्टीप्लाई यहाँ पर भी हंड्रेड सेंटीमीटर। तो हंड्रेड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, दस लाख और ये सेंटीमीटर क्यूबिक में हो गया, ठीक है। अब ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, ये वाला ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। फिर है next question, question number 88, the total surface area of a cylinder, cylinder का टोटल सरफेस एरिया पूछा है, बेस रेडियस बता दी आर और हाइट बता दी एच, तो ये फॉर्मूला है सीधा सीधा, option number first two pi r, r plus h, या फिर ये ऐसा भी देखा जाता है कहीं कहीं पे two pi r plus two pi r square plus two pi r h, ठीक। और इसी को ही मॉडिफाई करके ये हो जाता है टू पाई आर और ये बच गया आर प्लस एच। तो दोनों में से जो भी ऑप्शन हो दोनों करेक्ट हैं, तो ये ऑप्शन तुम्हारा यहाँ पर पहला सही हो जाएगा। फिर है next question 89, 1 litre is equals to, अब देखो यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब में पूछा है, ठीक है, तो सीधा सीधा रिलेशन होता है कि 1 लीटर में होते हैं आपके पास में 1000 सेंटीमीटर क्यूब, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन टू the power ten का गुणन प्रतिलोम, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताना है, यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब होता है कि जो भी नंबर दिया गया है उसको आप किससे मल्टीप्लाई करोगे कि आंसर क्या हो जाए, 1 हो जाए। तो टेन टू the power ten है तो इसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा, तो रेसिप्रोकल होता है इसका 1 upon ten to the power ten. Option में ऐसा कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पर देखो एक पावर नेगेटिव में है, पावर ऊपर लेके जाओगे तो टेन टू the power ten क्या हो जाएगी, ten to the power minus ten, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कौन हो जाएगा, ten to the power minus ten, option number 4। Next question है minus four to the power minus six multiply minus four to the power eight, तो बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी, एड हो जाएंगी, तो minus four to the power minus six plus eight कितना हो जाएगा, two, it is equals to minus four multiply by minus four, तो माइनस फोर को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आएगा, 16, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट है 92 minus two to the power minus two, तो ये क्या आंसर हो जाएगा, देखो पावर नेगेटिव दी हुई है, रेसिप्रोकल कर दो तो ये क्या हो जाएगा, one upon minus two to the power two, it is equals to one upon minus two multiply by minus two is equals to one upon four. Option कौन सा आ जाएगा, option number first. Next question है 93, कहता है कि a horse eats 18 KG of grass in 12 days, तो 12 डेज में कितनी घास खा जाता है, 18 केजी। फिर कहता है कि how much does he eat in 9 days, तो 1 डे की जो कैपेसिटी है तो एक दिन में कितनी घास खाएगा, it is equals to 18 upon 12 KG. 9 day का पूछा है तो इसको 9 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो 18 upon 12 multiply by 9 KG.
ट्वेल्व कैंसिल हो जाएगा थ्री से, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू टू ज़ा फोर और ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एट, तो कितना हो गया twenty seven upon two K G और it is equals to thirteen point five K G. Option कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। फिर है next question ninety four, the common factor of eight A square B to the power four C square और ये नंबर और एक ये नंबर, इनका कॉमन फैक्टर पूछा है। तो eight A square B square B to the power four C square, इसको लिख सकते हैं एट, एट का हो गया two multiply two multiply two multiply A to the power two है, बी टू the power four है और C to the power two है। दूसरा नंबर हो गया twelve A to the power four B C square, twelve का हो जाएगा two multiply two multiply three और मल्टीप्लाई में ए पावर फोर है, बी पावर वन और सी पावर टू। तीसरा नंबर है twenty A to the power four और B to the power four, twenty हो जाएगा two multiply two multiply five, A to the power four और मल्टीप्लाई में B to the power four. अब यहाँ पर चाहिए कॉमन फैक्टर, ठीक है, सामान्य गुणनखंड चाहिए जिनसे तीनों में क्या चला जाए, भाग चला जाए। तो देखो तीनों में टू है, एक पेयर ये बन गया और एक पेयर ये बन जाएगा, बाकी पेयर नहीं बनेगा। तो टू मल्टीप्लाई टू ये हो जाता है फोर। अब वेरिएबल्स की बात करें तो यहाँ पर ए की पावर टू है, यहाँ पर ए की पावर फोर है और यहाँ पर ए की पावर फोर है, तो ए की पावर फोर नहीं ली जा सकती, तो तीनों में A to the power two तो है ही, तो एक आ जाएगा A to the power two. यहाँ पर बी की पावर फोर है, यहाँ पर बी की पावर वन है और यहाँ पर बी की पावर फोर है, तो छोटा नंबर कौन सा हो गया बी, तो एक आ जाएगा बी। इन दोनों में सी है लेकिन तीसरे में सी अब्सेंट है, तो सी फैक्टर हो ही नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा फोर ए स्क्वायर बी। तो four A square B option number कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। फिर देखो next question, sorry, the factorization of, इसका फैक्टराइजेशन करना है, twelve A square B plus fifteen A B square, तो दोनों में से देखो क्या कॉमन आ जाएगा, नंबर्स में तो आ जाएगा थ्री, यहाँ पर ए की पावर टू और यहाँ पर ए है तो एक ए बाहर आ जाएगा, यहाँ पर बी है, यहाँ पर बी स्क्वायर है तो एक बी भी बाहर आ जाएगा। क्या बच गया, थ्री से डिवाइड करोगे तो फोर, ए से डिवाइड करोगे ए, प्लस यहाँ पर आ जाएगा फाइव बी, तो ये इसका क्या हो जाएगा factorization three A B multiply four A plus five B, तो ये हो गया थ्री ए बी और four A plus five B, option number first. Next है नाइन्टी सिक्स, फैक्टर्स ऑफ, तो इसके फैक्टर्स बताने हैं, three M square plus nine M plus six, तो तीनों में से पहले थ्री कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा ब्रैकेट में M square plus three M plus six, ये हो गया थ्री। अब जो मिडल टर्म है ये यहाँ पर सिक्स की जगह क्या हो जाएगा टू, क्योंकि इसको भी थ्री से डिवाइड करना तो क्या रह गया थ्री टू जा सिक्स, ठीक। ये हो गया एम स्क्वायर, थ्री एम का फैक्टराइजेशन करना है तो थ्री एम का क्या हो जाएगा टू एम प्लस एम और ये हो गया प्लस टू। अब दो दो के पेयर के साथ में कॉमन टर्म्स आपको बाहर निकालनी है। ये दो का पेयर ले रहा हूँ, कॉमन है एम, ब्रैकेट में रह जाएगा एम प्लस टू और यहाँ पर कुछ भी कॉमन नहीं है, वन बाहर आ जाएगा, तो ये हो गया एम प्लस टू, तो ये हो गया थ्री। अंदर जो फैक्टर है एम प्लस टू दोनों में कॉमन है और क्या रह गया एम प्लस वन रिमेनिंग है, तो ये इसका हो गया फैक्टर फॉर्म। तो ये three m plus two multiply m plus one, option number two इसका करेक्ट होगा। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखो 97 है, ये आपके पास में एक पाई चार्ट है, ठीक, जहां पर 150 डिग्री डिग्रीज में दी हुई है, 150 डिग्री दिया हुआ है फूड को, 35 डिग्री दिया हुआ है सेविंग्स को, 75 डिग्री है हाउस रेंट को और 30 डिग्री है एजुकेशन और क्लॉथ्स को दिया हुआ है 70 डिग्री। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है कि if the budget of the family is rupees ten thousand eight hundred, यानी कि यहाँ पर कंप्लीट ये जो पाई चार्ट है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 10,800 को। ये बजट है जिनमें से 150 डिग्री, तो 150 डिग्री की वैल्यू यहाँ से कोई ना कोई इसके इक्विवेलेंट वैल्यू आएगी, वो फूड के ऊपर कंज्यूम होता है, 35 डिग्री सेविंग पर जाती है, हाउस रेंट पे 75 डिग्री और एजुकेशन पे 30 डिग्री और 70 डिग्री जाता है क्लॉथ्स के लिए। अब कहता है कि ये जो कंप्लीट जो डिविडेशन हुआ है वो किसका हुआ है, रुपीज 10,800 का। अब डिग्री की बात करें तो एक पाई चार्ट में टोटल डिग्री की वैल्यू होती है 360 डिग्री और यहाँ पर कितना दिया हुआ है 10,800, तो अपन कह सकते हैं 360 degree is equal to 10,800। अब इसी के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। क्या कहता है what is the saving, तो सेविंग को कितना डिग्री दिया हुआ है 35 डिग्री, तो 360 डिग्री की वैल्यू आ गई। 1 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी 10,800 डिवाइड बाई 360, और पूछा किसका है वैल्यू, सेविंग का, सेविंग का है 35 डिग्री, तो मल्टीप्लाई कर दोगे इसको किससे, 35 डिग्री से। ठीक, तो 1 डिग्री की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई 10,800 डिवाइड बाई 360, और वैल्यू किसकी चाहिए 35 की, तो इसको किससे मल्टीप्लाई कर दोगे 35 से। अब देखो 30 ये 0 से ये 0 कैंसिल हो जाएगा, 36 से 108 कैंसिल हो जाएगा, कितनी बार 3 टाइम, और ये 0 है तो ये हो गया 30 टाइम। तो जो सेविंग को दिया गया था 35 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी 30 मल्टीप्लाई बाई 35, सोल्व कर लो कितना आ जाएगा 1050 रुपये। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 1050, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही होगा। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का ही, what is the difference of expenditure on clothes and education. ठीक है, तो एक्सपेंडिचर किस किस के ऊपर, एक तो क्लॉथ के ऊपर, तो देखो 30 वैल्यू अपने पास में आ गई थी भाई, बजट वही है 10,800 डिवाइड बाई 360 डिग्री, इसकी वैल्यू आपके पास में आ गई थी 30। अब देखो किससे मल्टीप्लाई करना है, क्लॉथ्स के लिए है तो क्लॉथ्स का है 70 डिग्री, तो मल्टीप्लाई कर दो 70 से, कितना हो गया 2100। फिर उसके बाद में पूछा है एजुकेशन का, एजुकेशन को है 30, तो एजुकेशन का हो जाएगा 30 मल्टीप्लाई बाई 30 इक्वल्स टू 900। तो 2100 और 900 में जो डिफरेंस है वो कितने का हो जाएगा, 1200 का। तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, option number first. Next question है क्वेश्चन नंबर 99। देखो क्या कहता है, the value of a when 1 a multiply with a gives 9 and a। अब जो यहाँ पर ए दिया गया है ये अपने पास में कोई डिजिट है और यहाँ पर ए है, यहाँ पर भी ए है, तो उसी डिजिट को सेम डिजिट से मल्टीप्लाई करने पे अपने पास में आंसर आना चाहिए 9। तो ऐसी वैल्यू अपने पास में सिर्फ और सिर्फ एक है, that is 3। अब 3 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो अपने पास में आंसर आता है 9। तो अपन यहाँ पे जो ए की जगह डिजिट है वो अपन 3 फिक्स कर सकते हैं। तो देखो ये क्या हो जाएगा, 1 3 और 3 मल्टीप्लाई करोगे, 3 3 ज़ा 9 और 3 1 ज़ा 3। यहाँ पर भी देखो यही डिजिट चाहिए थी, सेम ए है, ये भी ए है और ये भी ए है। तो यहाँ पर भी देखो ये दोनों 3 है और ये दोनों 3 है, तो ए की वैल्यू क्या फिक्स हो जाती है 3। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर 3। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, क्या कहता है, the number 10648 is divisible by 10648। ये किससे डिविजिबल होगा? तो अपने पास में यहाँ पर 3 नंबर है, 7 है, 3 है और 11 है, और लास्ट ऑप्शन है अपने पास में नन ऑफ these. अगर तीनों में से कोई नहीं है तो नन ऑफ these हो जाएगा। तो चेक करेंगे 7 का है तो 7 से डिविजिबल जो रूल अपने पास में वो क्या कहता है कि यूनिट डिजिट का क्या कर दो डबल, तो 8 का डबल हो जाएगा 16। बाकी के जो बच गए उसमें से अपन क्या कर देंगे माइनस, तो वन हन-, 1064 में से इसको माइनस कर दोगे तो कितना रह जाएगा देखो 8 4 1 0, तो ये हो जाएगा 1048। अब यहाँ पर भी क्या करो, यूनिट डिजिट का डबल कर दो तो कितना हो गया 16, और इसको हम माइनस कर देंगे, बाकी की जो डिजिट्स बची है 104, तो इसमें से माइनस कर दोगे तो 14 माइनस 6 88, ठीक है। अब 88 में से इसको डिवाइड करके चेक कर लेंगे 7 से, तो ये 7 से डिविजिबल नहीं होगा। फिर नेक्स्ट नंबर है अपने पास में 3, तो 3 का आप चेक करोगे तो 3 का डिविजिबिलिटी कहता है कि हर एक डिजिट को आप ऐड कर दो, तो 1 प्लस 0 प्लस 6 प्लस 4 और प्लस 8, देखो कितना हो जाएगा, 1 प्लस 0 1 प्लस 6 7, 7 और 4 हो जाएगा 11, 11 और 8 19, तो 19 में भी 3 से डिविजिबल डिवीजन नहीं जाता है तो 3 का भी कैंसिल हो जाएगा। फिर अपने पास में नेक्स्ट है 11 से चेक करना है, 1 0 6 4 8, और 11 का कहता है कि अल्टरनेट डिजिट्स को आप ऐड कर दो और बाकी इनका डिफरेंस हम चेक करेंगे। तो पहला अगर 1 है तो 1 पे आप ऐड करोगे इसके अल्टर डिजिट जो कि हो जाएगी 6, फिर नेक्स्ट डिजिट हो जाएगी 8, और फिर जो बाकी की बच गई अपने पास में 0 प्लस 4, इनके सम को माइनस कर देंगे, तो ये कितना हो गया 15 और ये हो गया 4, और 15 माइनस 4 करेंगे तो कितना मिलेगा 11। तो 11 आ रहा है, 11 का मल्टीपल है तो ये 11 11 से डिविजिबल है, दैट इज वाई जो अपने पास में नंबर जो दिया गया है ये भी 11 से डिविजिबल होगा, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। तो ये था अपना video solution. Thank you, have a good day.